राजगढ़ लोकसभा क्षेत्र की चाचौड़ा विधानसभा की विधायक प्रियंका मीणा अब मुश्किलों में है। मुश्किल की वजह बड़ी गंभीर है सर, ये मुद्दा बड़ा गंभीर है, क्योंकि चाचौड़ा की विधायक प्रियंका मीणा और उनके देवर अनिरुद्ध मीना पर रंगदारी का आरोप लगा है। 50 लाख रुपए की रंगदारी मांगने का आरोप आरोप लगाया है कृषि विभाग के उप संचालक अशोक उपाध्याय ने। ये कहा कि बकायदा मुझे दफ्तर बुलाया गया और दफ्तर बुला करके जो प्रियंका मीणा का जो देवर है अनिरुद्ध मीणा, उसने मुझे बंधक बनाया, मेरा मोबाइल छीन लिया पहले, उसके बाद मुझे बंधक बनाया, उसके बाद मुझसे 50 लाख रुपए की रंगदारी मांगी और साथ ही में जान से मारने की धमकी भी दी। कहा कि अगर 50 लाख रुपए नहीं दिए तो जान से मार दिए जाओगे। यह आरोप कृषि विभाग के उप संचालक अशोक उपाध्याय ने प्रियंका मीणा और उनके देवर पर लगाए हैं। अब इन आरोपों में कितनी सच्चाई है कितनी नहीं है ये तो जांच में पता चलेगा, लेकिन एसपी को बकायदा इस मामले में पत्र सौंपा गया है और अनिरुद्ध मीणा जो कि प्रियंका मीणा के देवर है उन पर भी एफआईआर दर्ज कर ली गई है। अब सोचिए कि जिस तरह से यह आरोप लगाया गया है, साथ ही में जो उपाध्याय जी है कृषि विभाग के जो अधिकारी हैं, उन्होंने ये भी बोला है कि प्रियंका मीणा ने चुनाव में करोड़ों रुपए खर्च किए जिनका खर्चा निकल नहीं रहा है। इस वजह से भाजपा की विधायक अब अधिकारियों और कर्मचारियों को परेशान कर रही है, उनसे रंगदारी मांग रही है। इतने गंभीर आरोप लगाए गए हैं प्रियंका मीणा और उनके देवर पर। आप सोचिए कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार मध्य प्रदेश में है, भाजपा की सरकार बहुमत से विधानसभा चुनाव में जीत करके आई है और राजगढ़ लोकसभा क्षेत्र की चाचौड़ा विधानसभा से विधायक प्रियंका मीणा और उन मीणा पर और उनके देवर पर इतने गंभीर आरोप लगे हैं, रंगदारी मांगने के आरोप लगे हैं और एफआईआर दर्ज कर ली गई है हालांकि, लेकिन गिरफ्तारी अभी तक क्यों नहीं की गई, सवाल यही है। दिग्विजय सिंह ने भी गिरफ्तारी पर सवाल उठाए हैं कि अगर कांग्रेस का नेता होता है इनकी जगह तो अभी तक गिरफ्तारी जो है कर ली जाती। लक्ष्मण सिंह ने भी बोला है कि भैया अब तो इनकी जो विधानसभा की सदस्यता है वो भी भंग करना चाहिए और फिर से चुनाव होना चाहिए चाचौड़ा में। और ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा कि किसी का भी रिश्तेदार हो, अगर गलत काम किया है तो वो बख्शा नहीं जाएगा। सीधे तौर पर केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने भी चेतावनी इस मामले में दे दी है। ये जो मामला है इसने तुल जब पकड़ा जब कृषि विभाग के उप संचालक अशोक उपाध्याय ने Priyanka Meena और उनके देवर अनिरुद्ध मीणा पर यह आरोप लगाया है कि 50 लाख रुपए की रंगदारी हमसे मांगी गई है, साथ ही में जान से मारने की धमकी भी हमें दी गई है। आप सोचिए कि कितना बड़ा गंभीर आरोप है ये भाजपा की विधायक और उनके रिश्तेदार, उनके देवर पर। और साथ ही में इन्होंने बाकायदा बोला है कि इनसे चुनाव में जो खर्चा इन्होंने करोड़ों रुपए किया है वो उसकी भरपाई नहीं हो रही है, इसलिए अधिकारियों और कर्मचारियों को बाकायदा जो है परेशान कर रही है, उनसे रंगदारी मांग रही है और मेरा मोबाइल छीन करके करीब एक घंटे तक मुझे बंधक बना कर रखा। ये तमाम सारे आरोप जो है कृषि विभाग के अधिकारी ने लगाए हैं। अब इन अधिकारियों के आरोप की पुष्टि होती है कि नहीं होती है, ये आने वाला वक्त बता बताएगा। लेकिन ये जो मामला है ये तुल पकड़ता जा रहा है और जाहिर सी बात है Priyanka Meena जो है विधायक है, चाचौड़ा विधानसभा से बहुमत से जीत करके आई थी। जनता ने खूब सारा प्यार दिया था, पूरे प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को प्यार दिया जनता ने, और उसका सिला आप देख लीजिए कि रंगदारी मांगी जा रही है, रंगदारी के आरोप लगाए जा रहे हैं। अब इन आरोपों की पुष्टि कब तक होगी, कब तक नहीं होगी, गिरफ्तारी होगी कि नहीं होगी, ये तो मोहन सरकार जाने और मध्य प्रदेश की भाजपा सरकार जाने, क्योंकि अगर 50 लाख रुपए की रंगदारी के आरोप लगे हैं तो ये कोई छोटा मोटा आरोप नहीं है, ये भारी आरोप है और इस आरोप की पूरी तरह से जांच होकर, निष्पक्ष जांच होकर दोषी को सजा जरूर इसमें मिलना चाहिए। तो ये तमाम सारी चीज़ें हैं। बाकी इस मामले में जो भी अपडेट आती है हमारे चैनल पर आपको हम दिखाते रहेंगे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चैनल यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।